नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं दिव्यांशु। राजधानी Patna के बोरिंग रोड चौराहे पर dial 112 के जीप के बोनट पर मनचलों ने केक काटकर जन्मदिन मनाया, जिसका वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है। बता दें कि श्री कृष्णापुरी थाना क्षेत्र के बोरिंग रोड चौराहे पर दर्जनों की संख्या में युवक पहुंचे, दोस्तों के साथ जन्मदिन मनाया और केक पुलिस की जीप के बोनेट पर काटा। इसका वीडियो वायरल हो गया है। केक काटने के बाद युवकों ने वीडियो बनाकर Instagram पर डाला। वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे पुलिस जीप के बोनट पर यह केक काटा जा रहा है। पास में खड़ी पुलिस देख रही है। वीडियो वायरल होने के बाद बिहार पुलिस का मजाक उड़ाया जा रहा है। लोग सोशल मीडिया पर तरह तरह के कमेंट कर रहे हैं। वहीं इस संदर्भ में जब श्री कृष्णापुरी थाना प्रभारी से पूछा गया तो उन्होंने इसकी जानकारी देते हुए कहा कि आ, कहते हुए फोन काट दिया। उन्होंने कहा कि मुझे इसकी जानकारी नहीं है और फोन उन्होंने काट दिया। अब सवाल ये उठता है कि आखिर इन मनचलों का पुलिस प्रशासन से क्या रिश्ता है और कोई कैसे सरकारी संपत्ति पर अपना हक जताते हुए केक काटते हुए वीडियो बनाकर वायरल करके कार्य कर देता है, बिहार पुलिस का मजाक उड़ाता है। अब ये आने वाला समय ही बताएगा कि आखिर इस पर पुलिस प्रशासन क्या कार्रवाई करती है। लेकिन जिस तरीके से शख्स ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाला है, एक तरीके से ये दिखाना भी चाह रहा है कि पुलिस और प्रशासन इसके लिए क्या चीज़ है। पुलिस के बोनट पर केक काटना, फिर पुलिस वाले जब जाते हैं तो उन्हें केक भी खिलाया जाता है और पुलिस वाले इन्हें सलाम करके जाते हैं। तो ये दिखाता है कि आ, पुलिस और प्रशासन इन लोगों के लिए क्या है। ये बच्चों का खेल लग रहा है। और अगर अब अपराध होता है और इनसे पुलिस प्रशासन से अगर अपराधियों को डर नहीं लगता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, कोई आश्चर्य की बात नहीं है। क्योंकि जिस तरीके से ये तस्वीरें हैं, जो वीडियो वायरल हो रहा है और जिस तरीके से पुलिस तमाशगीन बनी बैठी है, पुलिस तमाशा देख रही है और खुशियों में शरीक हो रही है। केक जिस तरीके से पुलिस के बोनट पर, जीप के बोनट पर काटा जा रहा है और पुलिस खड़ी है, तो ये दिखाता है कि पुलिस और जो लोग हैं, जो दबंग प्रवृत्ति के लोग हैं, या फिर आप, आप अभी तो अपराधी इन्हें नहीं कह सकते, लेकिन जिस तरीके से शख्स दिखा रहा है अपनी दबंगई, वो दिखाता है कि पुलिस और प्रशासन इसके लिए मजाक है, कुछ नहीं होने वाला, इसे किसी का डर नहीं है। तो आने वाले समय में अगर क्राइम बढ़ता है, या अभी तो बढ़ा हुआ ही है बिहार में, तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। पुलिस प्रशासन को सब पता रहता है। आपको पता होगा कि ऑटो शंकर, गौरी शंकर जो चेन्नई में सीरियल किलर था, जिसने कई हत्याएं की थी, तो उसके लिए पुलिस और प्रशासन मजाक था, उसके लिए कोई इस तरह के की बात नहीं थी, उसे किसी बात का डर नहीं था।
Police और प्रशासन उसके साथ मिले हुए थे और बाद में लोगों को पता चला कि किस तरीके से साठगांठ थी उसकी Police से और वो इतना बड़ा क्रिमिनल बन गया। तो कहीं ना कहीं समाज में अगर कोई एक बड़ा क्रिमिनल बनता है या फिर क्राइम ही करता है, क्राइम की दुनिया में आता है, तो फिर इसमें Police और प्रशासन का भी उतना ही हाथ रहता है जितना परिस्थितियों का रहता है। प्रशासन और Police अगर ठीक ढंग से काम करे, ठीक ढंग से वहाँ पर कार्रवाई करे, तो फिर अपराध नहीं होंगे, अपराधी के हौसले इतने बुलंद नहीं होंगे। तो Patna से रोहित की ये रिपोर्ट है। तमाम अपडेट्स आपको देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।